मैगी तो आपने बहुत बार खाए होंगे। मैगी से कुछ नया और अलग तरीक़ा से बनाकर देखिए, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। आज मैं कुछ मैगी से अलग तरीक़ा से बनाने जा रही हूँ जो सबको पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो कीजिएगा।
Hello friends, easy to cook food में आप सभी का स्वागत है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मैं रेसिपी को शुरू करती हूँ।
तो यहाँ पर मैंने चावल दाल को पहले से भिगो कर रखा और अच्छे से ये फूल गया था। इसका जो पानी था मैंने निकाल दिया है। तो मैंने नॉर्मल चावल जो डेली मैं यूज़ करती हूँ उसी को भिगोया था। तो एक कप मैंने चावल लिया है, आधा कप मैंने उड़द का दाल लिया है। तो इसे मैं मिक्सी जार में डाल देती हूँ। अगर आपको उड़द दाल ना पसंद हो तो इसे आप हटा भी सकते हैं। आप सिर्फ चावल से भी ये रेसिपी बना सकते हैं। तो मैं इसे पीस लेती हूँ। तो इसमें पानी वगैरह मैंने कुछ नहीं डाला है। तो ये देखिए, ये अच्छे से नहीं पिसाया है। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के पीस लेती हूँ। तो जैसे आप डोसा का घोल तैयार करते हैं ना, बिल्कुल इसी तरह से इसको भी तैयार करना है। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर इसे पीस लिया है। तो मैं इसे एक बॉल में निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसे बॉल में निकाल लिया। तो इसे 10 मिनट के लिए ढककर साइड में रख देती हूँ। और इसमें डालने के लिए मैंने यहाँ पर बारीक टुकड़ों में सब्जियों को काट लिया है। तो ये मैंने बीन्स को काटा है और ये मैंने हरा प्याज लिया है और ये मैंने थोड़ा सा गाजर लिया है और ये मैंने शिमला मिर्च लिया है। तो जो मेरे पास सब्ज़ी था सबको मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया है। आप चाहे तो इस रेसिपी में अपने मनपसंद सब्ज़ी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सस्पेन को गैस पर रख दिया है और इसमें मैंने एक गिलास पानी डाला है। तो पानी को थोड़ा ढक देंगे। तो ये नूडल्स मैंने पतंजलि का लिया। आपके पास जो भी मैगी हो, नूडल्स हो, जो भी है उससे भी आप ये बना सकते हैं। मेरे पास ये था तो मैं इसी से बना रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने इसे फाड़ कर निकाल लिया प्लेट में और इसे हाथ से ही मैं तोड़ लूँगी। तो यहाँ पर मेरा जो पानी है मैंने गर्म होने के लिए रखा था वो भी गर्म हो गया है। तब मैं इसमें मैगी को डाल देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने मैगी को डाल दिया है। तो इसे 10 मिनट के लिए मीडियम गैस पर ढक्कन से ढक देती हूँ ताकि ये भाप से पक जाए। तो ये देखिए, 10 मिनट यहाँ हो गया है। मैगी जो हल्का पक गया है। तो मैं इसमें बारीक कटा हुआ जो सब्ज़ी है वो मैं इसमें डाल देती हूँ। इसे जो टेस्ट है फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा आता है, तो आप ज़रूर डालिएगा। ज़रूरी नहीं कि जो मुझे पसंद है वही आपको भी सब्ज़ी पसंद है। आप कुछ जो सब्ज़ी आपको पसंद है वो आप इसमें डाल सकते हैं। मैं इसे एक बार मिला लेती हूँ।
अब मैं इसमें सूखा मसाला ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैंने गोलकी जीरा का पाउडर डाला है, आधा चम्मच। थोड़ा सा मैं डालूँगी इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। ये देखिए तो तीखी वाली नहीं है, सिर्फ मैंने कलर के लिए डाला है। तो यहाँ पर मैंने डाला है स्वाद अनुसार नमक। अब मैं इसमें डालूँगी मैगी मसाला। तो यहाँ पर मैंने मैगी मसाला को डाल दिया है और इसे मैं अच्छे से मिला लूँगी। ऐसे पाँच मिनट के लिए ढक्कन से ढककर मैं पका लूँगी। तो ये देखिए मेरा मैगी है जो रेडी हो गया, पाँच मिनट हो गया, बहुत ही अच्छे से ये पक गया है। तो मैं अब गैस को बंद कर देती हूँ और इसे मैं साइड में रख देती हूँ। और यहाँ पर ये भी रेडी हो गया है, ढक्कन को मैंने हटा दिया है। अब मैं इसमें मैगी को डाल देती हूँ और इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। ये फ्रेंड्स देखने में जितना अच्छा लग रहा है, ये रेसिपी खाने में भी उतना ही टेस्टी लगता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे मिला लिया है और ऊपर से मैंने धनिया पत्ता डाला है और इसे भी मैंने अच्छे से मिला लिया है। और यहाँ पर मैंने एक ही साइज़ का चार कटोरी लिया है। ये देखिए इसमें थोड़ा सा मैं तेल डालूँगी। तेल डालने के बाद इसे मैं अच्छे से हाथ से फैला देती हूँ। इससे है कि वो घोल को हम डालेंगे और जब ये पक जाएगा ना तो आराम से ये निकल जाता है, ज़्यादा मुझे मेहनत भी नहीं लगती है। यहाँ और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाला है। बेकिंग सोडा डालने से ये अच्छे से फूलेगा, बिल्कुल ही सॉफ्ट बनेगा। तो इसे अच्छे से मैंने मिला लिया है। तो इसे आप जब पूरा रेडी कर लीजिएगा तब बनाते वक्त ही डालिएगा, पहले से आप डाल के ना रखें। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं इसे बॉल्स में डालते जा रही हूँ। ज़्यादा इसे भर के नहीं रखना है, इसे आधा आधा ही रखें क्योंकि फूल कर वो ऊपर तक हो जाता है। यहाँ पर मैंने चारों में सेम तरीक़ा से डाल दिया है। अब ये बिल्कुल ही रेडी हो गया। ऊपर से मैंने डाला है बारीक कटा हुआ धनिया। ये देखिए पानी को भी मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। ये देखिए इस पर मैं एक जाली रखूँगी। तो यहाँ पर मैंने जाली को रख दिया है। अब इसके ऊपर से मैं बॉल्स को रख देती हूँ और इसे मीडियम गैस पर 20 से 25 मिनट तक पकने देती हूँ। इसे ढक्कन से मैं ढक देती हूँ। तो ये देखिए 20 से 25 मिनट हो गया है और ये बिल्कुल ही पक गया है। तो आपको अगर कुछ भी डाउट वगैरह लग रहा है कि अंदर तक कच्चा है या कुछ भी, तो पाँच मिनट के लिए और इसे ढक कर आप पका सकते हैं। तो मैं इसे आपको चेक करके भी दिखाती हूँ कि अंदर तक ये पक गया है। तो यहाँ पर मैंने चाकू लिया है और चाकू को अंदर तक डाल के देखा तो ये देखिए ये बिल्कुल ही पक गया है, बिल्कुल भी चाकू में नहीं लगा है।
तो मैं इसे गैस को बंद, मैं गैस को बंद कर देती हूँ और इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। तो यहाँ पर यह ठंडा हो गया है तो मैं एक चम्मच से इसे निकाल लेती हूँ। तो ठंडा होने के बाद ये आराम से निकल जाता है, बिल्कुल भी ज़्यादा मेहनत नहीं लगता है। तो ये देखिए तो सेम तरीक़ा से मैं सारे को निकाल लेती हूँ। तो ये फ्रेंड्स बहुत ही हेल्दी नाश्ता है। ये बच्चों को कुछ नया खाने का मन हो तो आप Maggi का ये नया recipe ज़रूर बना के खिलाइएगा। बच्चे मांग मांग के खाएंगे और बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। तो ये अपने मनपसंद चटनी सॉस किसी के साथ भी आप इंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में भी टेस्टी है। तो मैं इसे आपको काट के भी दिखाती हूँ। ये देखिए। तो अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो कीजिएगा।